आज से करीब एक सार पहले एक मूवी आई थी जिसकी सची कहानी और किरदार अपना दर्द बाकी के दिलों तब पहुचा गई थी वो भी बिना किसी प्रोमोशन के कहते हैं ना कंटेंट में दम हो और इरादा नेक हो तो काम्याबी मिल ही चाती है भाई लोगों ने बोल बोल करना बहुत जरूरी है इस मूवी को बैंड करने की मांग बहुत से एक्टिविस ग्रूप ने की थी और भाई कोर्ट में पैटीशन भी डाल दिया था पर कोर्ट ने उसे खारिच करते हुए कहा था जब सेंसर बोल ने पास कर दिया है तो भाई फिल्म रिलीस होगी अब ट पर भी सचाई दिख भी रही है क्योंकि लोगों की रियल इंटेव्यूस लास में दिखाए गए हैं अब इवेंट बाइवेंट प्लॉट पर चलते हैं ताकि जहां भी मुझे लूप हो लगा है वहां में आपको बता सकते पहले तो चार लड़किया ऐस नर्सिंग करने की कोशिच करने लगती हैं जो कि मुझे कंवेंसिंग नहीं लगा और यह लड़किया अपने रिलीजिन को लेकर जरा भी कॉंशिस नहीं लग रही थी वहीं क्रिश्यन वाली लग रही थी इसलिए उसको करना थोड़ा मुश्किल था फिर यह मुस्लिम लड़की अपन अपने से बेटर की तरह बहुत जल्दी अट्रैक्ट होते हैं जो कि फिल्म में हुआ भी फिर यह दिखाया गया कैसे यह मुस्लिम लड़की बाकियों को हिजाब पहने के लिए कंविंस कर लेती हैं और भरकाना चैलू कर देती हैं अपने रिलीजिन के लिए एक तो दिखा है जो कि कबिले तारीफ है क्योंकि यह पास्ट और प्रेजेंट मूवी को काफी अच्छे से इंगेज मनाता है वहीं लव जिहाद के एंगल बहुत ब्यूटिफुली रिप्रेजेंट किया गया है और लड़कियों को मैनिपलेट जैनरली इसी एंगल से किया जाता है यह हम काफी अत्रक समझ सकते हैं कहीं भी केरिल को डेरोगेटरी वे में नहीं दिखाया गया है क्योंकि इसके लिए थोड़ा बावाल कीती केरिल गवर्मेंट और अगर मैं रियल लाइफ पर बात करूं तो एक चीज़ पर कन्विंस होना थोड़ा मुश्किल लगता है मुझे व काफी बूटालिटी को अच्छे से दिखाया गया है केरल की सीनिक ब्यूटी को अच्छे से दिखाया गया है कहीं भी बहुत अब्यूसिव लेंगज का इस्तमाल नहीं किया गया है तो भाई आप अराम से फैमिली के साथ जा सकते हैं वो डेफिनेटली सजेस्ट गो एंड मैं इसको फाइफ में से 3.5 स्टार दें दी आपको क्या लगता है क्या ये मूवी बॉक्स ओफिस कलेक्शन ओफ दा कश्मीर फाइफ को पार कर पाएगी और गौर्मेंट इसे टैक्स भी करेगी या नहीं ये मेरे कमेंट बॉक्स ना बताईए तब तक के लिए चैनल को सब करना ना भूले फिर मिलेंगे एक नहीं वीडियो के साथ थैंक्स वर वाचिंग बाइबाए